आज हम लोग करेंगे youstable hosting का डिटेल्ड review 2023 के लिए। हाय गाइस, मेरा नाम है KRIPESH Adwani। यहाँ पर मैं digital tools, web hosting, blogging के बारे में वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं youstable के बारे में, जो कि एक कंपनी है, इंडियन ओरिजिन बेस्ड ही ये कंपनी है। लखनऊ में इसके हेडक्वार्टर्स है एंड ये कंपनी जो है धीरे धीरे काफ़ी ग्रो भी कर रही है, स्पेसिफिकली इन इंडियन मार्केट। तो आज हम लोग इसका डिटेल review करेंगे। मेरे पास इसके सर्वर्स ऑलमोस्ट एक साल से हैं, तो मैं आपको पूरा इसका डिटेल review बताऊंगा, ए टू जेड किसको लेना चाहिए, क्या इसके प्रोज है, क्या कौन से है, किस प्राइस पे कौन सा प्लान इसका अच्छा रहेगा, discount coupon code भी है मेरे पास आप लोगों के लिए स्पेशल वाला। तो सब कुछ आज के इस वीडियो में। टीम के बारे में बात करूँ तो उसकी इन्फॉर्मेशन इन्होंने अपनी वेबसाइट पे दी है, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। राजेश सर को मैं खुद यहाँ पे पर्सनली जानता हूँ एंड इनकी बहुत सारे इनकी टीम से लोगों से मैं मिल चुका हूँ। एंड ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी देख के लगी है कि इन्होंने अपनी पूरी टीम की इन्फॉर्मेशन दी है, तो you do know कि इस साइट के पीछे कौन है और अगर कभी कुछ खराबी हो गई तो you do know who to reach. जो मेरा जो यहाँ पे प्लान है, जिस पे मैंने सारी टेस्टिंग करी है, वो इनका ये वाला शेयर्ड होस्टिंग का प्लान है, द प्रोफेशनल। इस पे मैंने अपनी सारी टेस्टिंग करी है। ये मेरी वेबसाइट है, यूएस बेस्ड सर्वर पे ये होस्टेड है। ओशन डब्ल्यू पी थीम का मैंने यूज़ किया है, एलिमेंटोर बेस्ड जिम टेम्पलेट है ये, and light speed cache plugin का यूज़ किया है at their default setting. UI के बारे में बात करूँ तो जैसे आप लोग लॉगिन करोगे कुछ इस तरह का आपको यहाँ पे यूआई देखने को मिलेगा। सर्विसेज पे जाऊँगा तो जो भी मैंने सर्विसेज यहाँ पर मेरे पास है, जैसे मेरे पास वाला प्लान है शेयर्ड होस्टिंग का, the professional, this is the plan and I can directly log in to direct admin. यहाँ पर आपको सी पैनल नहीं मिलता है, डायरेक्ट एडमिन है। और यूआई इनकी पहले से काफ़ी इंप्रूव हुई है। लास्ट ईयर जब मैंने इसको लिया था तब इसकी यूआई इतनी अच्छी नहीं थी, बट पिछले कुछ महीनों में इन्होंने यूआई पे काफ़ी काम किया है and it looks much better now. Data centers की बात करूँ तो सिर्फ यूएस में ही आपको इनके डेटा सेंटर मिलेंगे on their shared hosting plans. Server response time के बारे में बात करें तो ये रहा मेरा सर्वर रिस्पॉन्स टाइम, यूएस में कम था, बाकी धीरे धीरे सिंगापुर मुंबई में थोड़ा इंक्रीज हो गया है। And then coming on to the speeds, ये जो मेरी वेबसाइट है, जब मैंने इसको न्यूयॉर्क से टेस्ट किया, मुझे स्पीड यहाँ पर काफ़ी अच्छी मिली है, अंडर वन सेकेंड 700 एम एस से भी कम की मुझे यहाँ पे स्पीड मिली है, जो कि बहुत अच्छी है। स्पीड मुझे काफ़ी अच्छी मिली है specifically on New York. And then ये अगेन मैंने जी टी मैट्रिक्स से किया है, अच्छी स्पीड्स है। और उसके बाद मैंने India से जब इसके स्पीड टेस्ट करे तो that was 4.35 seconds, तो India से यहाँ पे ज़्यादा अच्छी स्पीड नहीं है। uptime के बारे में बात करूँ तो मैं इसको पिछले मई से लेकर के ट्रैक कर रहा हूँ एंड अभी तक जो मुझे उसका uptime मिला है वो है 99.90%, जो कि मेरे हिसाब से थोड़ा कम है। It could have been a bit better, मतलब 99.94 एटलीस्ट मेरे हिसाब से होना चाहिए था, 92 या फिर उससे ऊपर होता तो अच्छा रहता। मैं यहाँ पे थोड़ा और इंप्रूवमेंट देखना चाहूँगा uptime पे, और जो भी लेटेस्ट uptime डेटा है वो आपको हमारे डिटेल्ड ब्लॉग पोस्ट पे मिल जाएगा, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। तो अगर कभी आप लोग ये वीडियो फ्यूचर में देख रहे हो तो आपको uptime डेटा वहाँ पर लेटेस्ट अपडेटेड मिल जाएगा। लोड टेस्ट के बारे में बात करी जाए तो यहाँ पर मैंने 50 वर्चुअल यूजर्स भेजे हैं तो चेक किए लोड कैसा हैंडल करेगा, एंड इसने लोड यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से हैंडल किया है। 49 पीक रिक्वेस्ट गई है, कोई भी फेलियर नहीं हुआ है। ऑलमोस्ट यहाँ पे 9500 रिक्वेस्ट करी गई है एंड जो इसका रिस्पॉन्स टाइम था वो भी काफ़ी कम है। तो लोड टेस्ट इसने बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे हैंडल किया है, that is for sure. C D N as such आपको नहीं मिलता है। बैकअप्स के बारे में बात करूँ तो बैकअप्स के लिए आप लोग यहाँ पे youstable के, अ, डायरेक्ट एडमिन पैनल पे जा सकते हो and then they have jet backup. Jet backup के थ्रू यहाँ पे बैकअप मैनेज किए जाएंगे, जिसमें आपको सेवन डे का बैकअप मिल जाता है। और ये ऑफ सर्वर बैकअप्स है, मतलब अगर इन केस अगर आपकी वेबसाइट हैक भी हो जाती है तो भी इन बैकअप्स पे कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगी। And you can directly restore it from here, यहाँ से रिस्टोर किया जा सकता है। ये मेरे पिछले सात दिन का बैकअप है, इंक्रीमेंटल बैकअप्स लिए जाते हैं। And if you want you can restore database या फिर पूरा अकाउंट। अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आप लोग सिलेक्टिव रिस्टोर भी कर सकते हो कि अगर मुझे कुछ स्पेसिफिक फाइल ही चाहिए तो उसको भी मैं यहाँ से रिस्टोर कर सकता हूँ लाइक दिस। यहाँ पर बस मुझे मैनुअल बैकअप लेने का भी ऑप्शन नहीं दिख रहा है, but apart from that it's really good. Domain name की बात करें तो इनके तीनों प्लान्स के ऊपर आपको एक साल का फ्री डोमेन नेम मिल जाता है। सपोर्ट की बात करूँ तो वो फास्ट था, चैट रिप्लाईज यहाँ पे जल्दी आ जाते हैं, बट मेरे एक्सपीरियंस में बहुत ज़्यादा टेक्निकल नहीं है एट प्रेजेंट। जैसे मैंने एक क्वेरी करी थी कि मुझे मेरी वेबसाइट को प्रीव्यू करना है, तो उस क्वेरी को सॉल्व करने के लिए ही इनको दस मिनट लग गए। तो टेक्निकल नहीं है लेकिन फास्ट आ जाता है। और यहाँ पर आपको हिंदी कॉल सपोर्ट भी मिल जाता है, तो अगर आपको सपोर्ट चाहिए कॉल में हिंदी लैंग्वेज में तो उसके लिए काफ़ी अच्छी सर्विस है। और इससे पहले मैं प्राइसिंग के बारे में बात करूँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि youstable ने मुझे इस वीडियो के लिए स्पॉन्सर नहीं किया है। जो भी मैं बोल रहा हूँ मेरी खुद की पर्सनल ओपिनियन से, based on my experience, based on my testing. हालांकि अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करोगे तो I will get some affiliate commission without any extra cost to you. In fact आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट ही मिलेगा। तो अगर आप लोगों को मेरा काम पसंद आता है तो you can support me by using the links in the description section below. Now let's talk about pricing. Pricing के लिए you can go to my link go dot Kripesh Advani dot com slash youstable, link description पे है। एंड इसमें we will go to web hosting shared plan. Shared ही मैंने यहाँ पे टेस्ट किया जो द प्रोफेशनल वाला है, ये मैंने टेस्ट किया है, जो इसकी प्राइसिंग ये बता रहा है one seventy nine rupees per month ही, अगर हम लोग इसको तीन साल के लिए लेते हैं तो। और द स्टार्ट भी है, द स्टार्ट या द इलाइट। तो let's go with the professional. मेरे हिसाब से जो बेस्ट प्लान है इनका वो यही है। शेयर्ड होस्टिंग में अगर आपको स्टार्ट करना है तो you can start with this one. I click order now. इसमें Coupon Code भी मैं अभी आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो Coupon Code के लिए you can go here, do you have a promo code. यहाँ पर आपको एंटर करना है KRIPESH and then you have to click apply. इसके बाद आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, जो कि on top of their existing discount रहेगा। तो जो भी वो लोग डिस्काउंट प्रोवाइड करेंगे उसके ऊपर आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा विथ माई Coupon Code. और एक और इसमें अच्छी बात है, बैकअप फ्री है, दैट इज़ गुड, इसके लिए कोई एक्स्ट्रा पेमेंट वगैरह नहीं करनी है। एंड then, uh, यहाँ पर आपको जीएसटी नंबर भी डाल सकते हो, जीएसटी इनवॉइस अवेलेबल है। So if you are in India GST invoice चाहिए, यू कैन डू दैट. और पेमेंट मेथड में यूपीआई है, पेपाल है, बैंक ट्रांसफ़र है, डेबिट कार्ड्स वगैरह सब यहाँ पर अवेलेबल है। सो द प्रोफेशनल की एनुअली प्राइसिंग आपको पड़ेगी after taxes and discount is three thousand four hundred rupees. और तीन साल की बात करें, तीन साल के सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ के अप्रॉक्स यहाँ पर आपको पड़ेगी। मेरे हिसाब से you can go with three year plan if you are planning for long term, नहीं तो इनका एनुअल प्लान भी अच्छा वैल्यू फॉर मनी है। रिफंड पॉलिसी की बात करूँ तो थर्टी डे की इनकी रिफंड पॉलिसी है। माइग्रेशंस में यहाँ पर आपको तीन फ्री माइग्रेशंस मिल जाते हैं। साइट बिल्डर की बात करूँ तो कोई साइट बिल्डर नहीं है एट प्रेजेंट में।
सॉफ्टवेयर की बात करी जाए तो लाइट स्पीड सर्वर्स हैं यहाँ पर, WordPress, P H P, Python, Node J S, Perl सब कुछ रन कर सकते हैं। सिक्योरिटी में इम्यूनिफाई 360 है जो कि स्कैन कर सकता है मैलवेयर्स वगैरह के लिए, and then free S S L certificate मिल जाता है सारी वेबसाइट्स के लिए। नाउ इससे पहले मैं प्रोज एंड कॉन्स के ऊपर जाऊँ, अगर अभी तक का आपको वीडियो अच्छा लगा है तो थम्स अप जरूर दे दीजिएगा। Now coming on to the pros, इसकी speed मुझे काफ़ी अच्छी देखने को मिली है। लोड टेस्ट इसने काफ़ी अच्छे से पास किया है, Hindi call support you can get, और यूपीआई पेमेंट के ऑप्शंस है, यूज़र इंटरफेस काफ़ी इंप्रूव हो चुका है पिछले साल से, और यहाँ पर आपको जीएसटी इनवॉइस भी मिल जाता है। कुछ कॉन्स के बारे में बात करें तो uptime मुझे यहाँ पे बहुत अच्छा देखने को नहीं मिला है, टेक्निकल सपोर्ट थोड़ा और इंप्रूव हो सकता है, और India में इसकी speed अच्छी नहीं है। अब coming on to the bottom line, अगर आपको होस्टिंग चाहिए यूएस के लिए, आपको जीएसटी इनवॉइस चाहिए, आपको हिंदी कॉल सपोर्ट चाहिए, अच्छी speed मिले, अच्छा लोड हैंडल कर पाए, तो YouStable can be a good option. हालांकि इसका uptime यहाँ पे थोड़ा और इम्प्रूव होता तो और ज़्यादा अच्छा होता, but it is still a good option considering the price point. इस प्राइस पॉइंट पे, इस प्राइस पॉइंट के थोड़े आसपास है हमारे पास होस्टिंगर और फास्ट कॉमेट, वो भी एक काफ़ी अच्छे ऑल्टरनेटिव्स हो सकते हैं। और जो एक चीज़ मुझे इस होस्टिंग के बारे में अच्छी लगी है वो ये है कि पिछले एक साल में इन्होंने काफ़ी अच्छे इंप्रूवमेंट्स करे हैं, तो वो देख के मुझे अच्छा लगता है कि पिछले साल जो मैंने देखा था और जो मैं अभी देख रहा हूँ काफ़ी डिफरेंस है, एंड then काफ़ी इंप्रूवमेंट्स भी हुए हैं। So you can go with this. Discount coupon code आपको लिंक पे मिल जाएगा, एंड बेस्ट होस्टिंग का वीडियो मैं बहुत जल्दी लाने वाला हूँ, तो if you want you can check that one also. वहाँ पर बहुत सारी हम लोग होस्टिंग के बारे में बात करेंगे। So that is it, thank you so much for watching. I will see you guys in the next one. Good bye.